नमस्कार साथियों, स्वागत अभिनंदन एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो साथियों, मैं आपका दोस्त Rajesh Sharma हाजिर हूँ एक बार फिर से आपके सामने बाबू देवकी नंदन खत्री द्वारा रचित रहस्य और रोमांच से भरपूर एक अद्भुत और जादुई कहानी chandrakanta santati खंड एक भाग तीन का ग्यारहवा बयान लेकर के। तो साथियों, आइए शुरू करते हैं। हम ऊपर कई दफ़े लिखाए हैं कि उस बाग में जिसमें किशोरी रहती थी, एक तरफ ऐसी इमारत है जिसके दरवाजे पर बराबर ताला बंद रहता है और नंगी तलवार का पहरा पड़ा करता है। आधी रात का समय है, चारों तरफ अंधेरा छाया हुआ है। तेज हवा चलने के कारण बड़े बड़े पेड़ों के पत्ते लड़खड़ाकर सन्नाटे को तोड़ रहे हैं। इसी समय हाथ में कमंद लिए हुए लाली अपने को हर तरफ से बचाती और चारों तरफ गौर से देखती हुई उसी मकान के पिछवाड़े की तरफ जा रही है। जब दीवार के पास पहुंची, कमंद लगाकर छत के ऊपर चढ़ गई। छत के ऊपर चारों तरफ तीन तीन हाथ ऊंची दीवार थी। लाली ने बड़ी होशियारी से छत फोड़कर एक इतना बड़ा सुराख किया जिसमें आदमी बखूबी उतर जा सके और खुद कमंद के सहारे उसके अंदर उतर गई। दो घंटे के बाद एक छोटी सी संदूकड़ी लिए हुए लाली निकली और कमंद के सहारे छत से नीचे उतर एक तरफ को रवाना हुई। पूरब तरफ वाली बारह दरी में आई जहाँ से महल में जाने का रास्ता था। फाटक के अंदर घुसकर महल में पहुंची। यह महल बहुत बड़ा और आलीशान था। दो सौ लौंडियों और सखियों के साथ महारानी साहिबा इसी में रहा करती थी। कई दालानों और दरवाज़ों को पार करती हुई लाली ने एक कोठरी के दरवाजे पर पहुंचकर धीरे से कुंडा खटखटाया। एक बुढ़िया ने उठकर किवाड़ खोला और लाली को अंदर करके फिर बंद कर दिया। उस बुढ़िया की उम्र लगभग अस्सी वर्ष की होगी। नेकी और रहमदिली उसके चेहरे पर झलक रही थी। सिर्फ छोटी सी कोठरी, थोड़ा सा ज़रूरी सामान और मामूली चारपाई पर ध्यान देने से मालूम होता था कि बुढ़िया लाचारी से अपनी ज़िंदगी बिता रही है। लाली ने दोनों पैर छूकर प्रणाम किया और उस बुढ़िया ने पीठ पर हाथ फेरकर बैठने के लिए कहा। लाली संदूक आगे रखकर, यही है? बुढ़िया, क्या ले आई? हाँ ठीक है, बेशक यही है। अब आगे जो कुछ कीजियो बहुत संभल कर, ऐसा न हो कि आखिरी समय में मुझे कलंक लगे। लाली, जहाँ तक हो सकेगा बड़ी होशियारी से काम करूँगी। आप आशीर्वाद दीजिए कि मेरा उद्योग सफल हो। बुढ़िया, ईश्वर तुझे इस नेकी का बदला दे। वहाँ कुछ डर तो नहीं मालूम हुआ? लाली दिल कड़ा करके इसे ले आई, नहीं तो मैंने जो कुछ देखा जीते जी भूलने योग्य नहीं। अभी तो फिर एक दफ़े देखना नसीब होगा। ओफ, अभी तक कलेजा कांपता है।
बुढ़िया मुस्कुराकर, बेशक वहाँ ताज्जुब के सामान इकट्ठे हैं, मगर डरने की कोई बात नहीं। जा, ईश्वर तेरी मदद करे। लाली ने उस संदूकड़ी को उठा लिया और अपने खास घर में आ संदूकड़ी को हिफाजत से रख पलंग पर जा लेटी रही। सवेरे उठकर किशोरी के कमरे में गई। किशोरी, मुझे रात भर तुम्हारा ख्याल बना रहा और घड़ी घड़ी उठकर बाहर जाती थी कि कहीं से गुल शोर की आवाज़ तो नहीं आती। लाली, ईश्वर की दया से मेरे काम में किसी तरह का विघ्न नहीं पड़ा। किशोरी, आओ मेरे पास बैठो, अब तो तुम्हें उम्मीद हो गई होगी कि मेरी जान बच जाएगी और यहाँ से जा सकूँगी। लाली, बेशक अब मुझे पूरी उम्मीद हो गई। किशोरी, संदूकड़ी मिली? लाली, हाँ, यह सोचकर कि दिन को किसी तरह मौका नहीं मिलेगा और उसी समय मैं बूढ़ी दादी को भी दिखा आई। उन्होंने पहचान कर कहा कि बेशक यही संदूकड़ी है। उसी रंग की वहाँ कई संदूकड़ियाँ थी, मगर वह खास निशान जो बूढ़ी दादी ने बताया था देखकर मैं उसी को ले आई। किशोरी, मैं भी उस संदूकड़ी को देखना चाहती हूँ। लाली, बेशक मैं तुम्हें अपने यहाँ से चलकर वह संदूकड़ी दिखा सकती हूँ, मगर उसके देखने से तुम्हें किसी तरह का फ़ायदा नहीं होगा, बल्कि तुम्हारे वहाँ चलने से कुंदन को खुटका हो जाएगा और वह सोचेगी कि किशोरी लाली के यहाँ क्यों गई। उस संदूकड़ी में भी कोई ऐसी बात नहीं है जो देखने लायक हो। उसे मामूली एक छोटा सा डिब्बा समझना चाहिए, जिसमें कहीं ताली लगाने की जगह नहीं है और मजबूत भी इतनी है कि किसी तरह टूट नहीं सकती। किशोरी, फिर वह क्यों कर खुल सकेगी और उसके अंदर से वह चाबी क्यों कर निकलेगी जिसकी हम लोगों को ज़रूरत है? लाली, रेती से रेत कर उसमें सुराख किया जाएगा। किशोरी, देर लगेगी? लाली, हाँ, दो दिन में यह काम होगा, क्योंकि सिवाय रात के दिन को मौका नहीं मिल सकता। किशोरी, मुझे तो एक घड़ी सौ सौ वर्ष के समान बीतती है। लाली, खैर, जहाँ इतने दिन बीते वहाँ दो दिन और सही। थोड़ी देर तक बातचीत होती रही। इसके बाद लाली उठकर अपने मकान में चली गई और मामूली कामों की फिक्र में लगी। इसके तीसरे दिन आधी रात के समय लाली अपने मकान से बाहर निकली और किशोरी के मकान में आई। वे लौंडियाँ जो किशोरी के यहाँ पर पहरे पर मुकर्रर थी, गहरी नींद में पड़ी खुर्राटे ले रही थी, मगर किशोरी की आँखों में नींद का नाम निशान नहीं। वह पलंग पर लेटी दरवाजे की तरफ देख रही थी। उसी समय हाथ में एक छोटी सी गठरी लिए लाली ने कमरे के अंदर पैर रखा, जिसे देखते ही किशोरी उठ खड़ी हुई। बड़ी मोहब्बत के साथ हाथ पकड़ लाली को अपने पास बिठाया। किशोरी, ओफ, ये दो दिन बड़ी कठिनता से बीते, दिन रात डर लगा ही रहता था। लाली, क्यों?
किशोरी, इसलिए कि कोई उस छत पर जाकर देख न ले कि किसी ने सेंध लगाई है। लाली, उन्हें कौन उस पर जाता है और कौन देखता है? लो, अब देर करना मुनासिब नहीं। किशोरी, मैं तैयार हूँ, कुछ लेने की ज़रूरत तो नहीं है। लाली, ज़रूरत की सब चीज़ें मेरे पास है, तुम बस चली चलो। लाली और किशोरी वहाँ से रवाना हुई और पेड़ों की आड़ में छिपती हुई उस मकान के पिछवाड़े पहुँची जिसकी छत में लाली ने सेंध लगाई थी। कमंद लगाकर दोनों ऊपर चढ़ी, कमंद खींच लिया और उसी कमंद के सहारे सेंध की राह दोनों मकान के अंदर उतर गई। वहाँ की अजीब बातों को देख किशोरी की अजब हालत हो गई, मगर तुरंत ही उसका ध्यान दूसरी तरफ़ जा पड़ा। किशोरी और लाली जैसे ही उस मकान के अंदर उतरी, वैसे ही बाहर से किसी के ललकारने की आवाज़ आई। साथ ही फुर्ती से कई कमंद लगा दस पंद्रह आदमी छत पर चढ़ाए और धरो धरो जाने न पावे, जाने न पावे की आवाज़ लगी। तो साथियों, यहाँ ग्यारहवा बयान अब समाप्त होता है और बारहवा बयान हम यहाँ पर जारी रखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं बारहवा बयान। लीजिए बारहवा बयान। कुंवर इंद्रजीत सिंह तालाब के किनारे खड़े उस विचित्र इमारत और हसीन औरत की तरफ़ देख रहे हैं। उनका इरादा हुआ कि तैर कर उस मकान में चले जाएँ जो इस तालाब के बीचों बीच में बना हुआ है, मगर उस नौजवान औरत ने इन्हें हाथ के इशारे से मना किया, बल्कि वहाँ से भाग जाने के लिए कहा। उसका इशारा समझ ये रुके, मगर जी नहीं माना। फिर तालाब में उतरे। उस नाजनीन को विश्वास हो गया कि कुमार बिना यहाँ आए नहीं मानेंगे। तब उसने इशारे से ठहरने के लिए कहा और ये भी कहा कि किश्ती लेकर मैं आती हूँ। उस औरत ने किश्ती खोली और उस पर सवार हो अजीब तरह से घुमाती फिराती तालाब के पिछले कोने की तरफ़ ले गई और कुमार को भी उसी तरफ़ आने का इशारा किया। कुमार उस तरफ़ गए और खुशी खुशी उस औरत के साथ किश्ती पर सवार हुए। वह किश्ती को उसी तरह घुमाती फिराती मकान के पास ले गई। दोनों आदमी उतर कर अंदर गए। उस छोटे से मकान की सजावट कुमार ने बहुत पसंद की। वहाँ सभी चीज़ें ज़रूरत की मौजूद थी। बीच का बड़ा कमरा अच्छी तरह से सजा हुआ था। बेशकीमत शीशे लगे हुए थे। काश्मीरी गलीचे जिनमें तरह तरह के फूल बूटे बने हुए थे। छोटी छोटी मगर ऊँची संगमरमर की चौकियों पर सजावट के सामान और गुलदस्ते लगाए हुए थे। गाने बजाने का सामान भी मौजूद था। दीवारों पर की तस्वीरों को बनाने में मुसव्वरों ने अच्छी कारीगरी खर्च की थी।
उस कमरे के बगल में एक और छोटा सा कमरा सजा हुआ था, जिसमें सोने के लिए एक मसेरी बिछी हुई थी। उसके बगल में एक कोठरी नहाने की थी, जिसकी ज़मीन सफ़ेद और स्याह पत्थरों से बनी हुई थी। बीच में एक छोटा सा हौज बना हुआ था, जिसमें एक तरफ से तालाब का जल आता था और दूसरी तरफ से निकल जाता था। इसके अलावा और भी तीन चार कोठरियाँ ज़रूरी कामों के लिए मौजूद थी, मगर उस मकान में सिवाय उस औरत के और कोई दूसरी औरत न थी, न कोई नौकर या मजदूरनी ही नज़र आती थी। उस मकान को देख और उसमें सिवाय उस नौजवान नाजनीन के और किसी को न पा कुमार को बड़ा ताज्जुब हुआ। वह मकान इस योग्य था कि बिना चार पांच आदमियों के उसकी सफाई या वहाँ के सामान की दुरुस्ती हो नहीं सकती थी। थके मांदे और धूप खाए हुए कुंवर इंद्रजीत सिंह को वह जगह बहुत ही भली मालूम हुई और उस हसीन औरत के अलौकिक रूप की छटा में ऐसे मोहित हुए कि पीछे की सुध बिल्कुल ही जाती रही। बड़े नाच और अंदाज से उस औरत ने कुमार को कमरे में ले जाकर गद्दी पर बैठाया और आप उनके सामने बैठ गई। कुमार, तुमने जो कुछ एहसान मुझ पर किया है, मैं किसी तरह उसका बदला नहीं चुका सकता। औरत, ठीक है, मगर उम्मीद करती हूँ कि आप कोई काम ऐसा भी नहीं करेंगे जो मेरी बदनामी का सबब हो। कुमार, नहीं नहीं, मुझसे ऐसी उम्मीद कभी नहीं करना, लेकिन क्या सबब है जो तुमने ऐसा कहा? औरत, इस मकान में जहाँ मैं अकेली रहती हूँ, आपका इस तरह आना और देर तक रहना बेशक मेरी बदनामी का सबब होगा। कुमार कुछ सोचकर, तुम इतनी खूबसूरत क्यों हुई? अफसोस, तुम्हारी एक एक अदा मुझे अपनी तरफ खींचती है। कुछ अटक कर, जो हो, मुझे अब यहाँ से चला ही जाना चाहिए। अगर ऐसा ही था तो मुझे किश्ती पर चढ़ाकर यहाँ क्यों लाई? औरत, मैंने तो पहले ही आपको चले जाने का इशारा किया, मगर जब आप जल में तैरकर यहाँ आने लगे तो लाचार मुझे ऐसा करना पड़ा। मैं जानबूझकर उस आदमी को किसी तरह आफत में फंसा नहीं सकती हूँ जिसकी जान खुद एक जालिम अय्यार के हाथ से बचाई हो। आप यह न समझें कि कोई आदमी इस तालाब में तैरकर यहाँ तक आ सकता है, क्योंकि इस तालाब में चारों तरफ जाल फेंके हुए हैं। अगर कोई आदमी यहाँ तैरकर आने का इरादा करेगा तो बेशक जाल में फंसकर अपनी जान बर्बाद करेगा। यही सबब था कि मुझे आपके लिए किश्ती ले जानी पड़ी। कुमार, बेशक, तब इसके लिए भी मैं धन्यवाद दूंगा। माफ़ करना, मैं ये नहीं जानता था कि मेरे यहाँ आने से तुम्हारा नुकसान होगा। अब मैं जाता हूँ, मगर कृपा करके अपना नाम तो बता दो, जिसमें मुझे याद रहे कि फ़लानी औरत ने बड़े वक्त पर मेरी मदद की थी। औरत हंसकर, मैं अपना नाम नहीं किया चाहती और न इस धूप में आपको यहाँ से जाने के लिए कहती हूँ, बल्कि मैं उम्मीद करती हूँ कि आप मेरी मेहमानी कबूल करेंगे। कुमार, वाह वाह, कभी तो आप मुझे मेहमान बनाती है और कभी यहाँ से निकल जाने के लिए हुक्म लगाती है। आप लोग जो चाहें करें। औरत हंसकर, खैर ये सब बातें पीछे होती रहेंगी। अब आप यहाँ से उठें और कुछ भोजन करें, क्योंकि मैं जानती हूँ कि आपने अभी तक कुछ भोजन नहीं किया। कुमार, अभी तो स्नान संध्या भी नहीं किया, लेकिन मुझे ताज्जुब है कि यहाँ तुम्हारे पास कोई लौंडी दिखाई नहीं देती। औरत, आप इसके लिए चिंता नहीं करें, आपकी लौंडी मैं मौजूद हूँ। आप जरा बैठें, मैं सब सामान ठीक करके अभी आती हूँ। इतना कह बिना कुमार की मर्जी पाए वह औरत वहाँ से उठी और बगल के एक कमरे में चली गई। उसके जाने के बाद कुमार कमरे में टहलने और एक एक चीज़ को गौर से देखने लगे। यकायक एक गुलदस्ते के नीचे दबे हुए कागज़ के टुकड़े पर उनकी नज़र पड़ी। मुनासिब न था कि उस पुर्जे को उठाकर पढ़ते, मगर लाचार थे। उस पुर्जे के कई अक्षर जो गुलदस्ते के नीचे दबने से रह गए थे, साफ दिखाई पड़ते थे और उन्हीं अक्षरों ने कुमार को पुर्जा निकालकर पढ़ने के लिए मजबूर किया। वे अक्षर थे किशोरी। लाचार कुमार ने उस पर्जे को निकालकर पढ़ा। यह लिखा था, आपके कहे मुताबिक कुल कार्रवाई अच्छी तरह हो रही है। लाली और कुंदन में खूब घातें चल रही है। किशोरी ने भी पूरा धोखा खाया। किशोरी का आशिक भी यहाँ मौजूद है और उसे किशोरी से बहुत कुछ उम्मीद है। मैंने भी इनाम पाने लायक काम किया है। इस समय लाली कुछ अजीब ही रंग लाया चाहती है। खैर, दो तीन दिन में खुलासा हाल लिखूंगी। आपकी लौंडी तारा। कुमार ने उस पुर्जे को झटपट पढ़कर उसी तरह रख दिया और गद्दी पर आकर बैठ गए। सोच और तरद्दुद ने चारों तरफ से आकर उन्हें घेर लिया। इस पुर्जे ने तो उनके दिल का भाव ही बदल दिया। इस समय उनकी सूरत देखकर उनका हाल कोई सच्चा दोस्त भी नहीं मालूम कर सकता था। हाँ, कुछ देर सोचने के बाद इतना तो कुमार ने लंबी सांस के साथ खुलकर कहा, खैर जाती कहाँ है कमबख्त, मैं बिना कुछ काम किए टलने वाला नहीं। इतने ही में वह औरत भी आ गई और बोली, उठिए, सब सामान दुरुस्त है। कुमार उसके साथ नहाने वाली कोठरी में गए, जिसमें हौज बना हुआ था। धोती, गमछा और पूजा का सब सामान वहाँ मौजूद था। कुमार ने स्नान और संध्या किया। वह औरत एक चांदी की रिकाबी में कुछ मेवा और खोए की चीज़ें इनके सामने रख कर चली गई और दूसरी दफ़े पीने के लिए जल भी लाकर रख गई। उसी समय कुमार ने सुना कि बगल के कमरे में दो औरतें बातें कर रही है। उन्हें ताज्जुब हुआ कि ये दूसरी औरत कहाँ से आई। कुमार भोजन करके उठे, हाथ मुँह धोकर कोठरी से बाहर निकलना चाहते थे कि सामने का दरवाज़ा खुला और दो औरतें नज़र पड़ी, जिन्हें देखते ही कुमार चौंक पड़े और बोले, हैं, ये दोनों यहाँ कहाँ से आ गई?
तो साथियों, अब यहाँ पर बारहवां bayan पूरा होता है और अब हम आपको लिए चलते हैं तेरहवें bayan में। तो तेरहवां bayan, आधी रात के समय सुनसान मैदान में दो कमसिन औरतें आपस में कुछ बातें करती चली जा रही है। राह में छोटे छोटे टीले पड़ते हैं, जिन्हें तकलीफ़ के साथ लांघने और दम फूलने पर कभी ठहर कर फिर चलने से मालूम होता है कि इन दोनों को इसी समय किसी खास जगह पर पहुंचने या किसी से मिलने की ज़्यादा ज़रूरत है। हमारे पाठक इन दोनों औरतों को बखूबी पहचानते हैं, इसलिए इनकी सूरत शक्ल के बारे में कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि इन दोनों में से <clears throat> क्योंकि इन दोनों में से क्योंकि इन दोनों में से एक तो किन्नरी है और दूसरी कमला। किन्नरी कमला, देखो किस्मत का हेर फेर इसे कहते हैं। एक हिसाब से गया जी में हम लोग अपना काम पूरा कर चुके थे, मगर अफसोस। कमला, जहाँ तक हो सका तुमने किशोरी की मदद जी जान से की। बेशक किशोरी जन्म भर याद रखेगी और तुम्हें तो अपनी बहन मानेगी। खैर कोई चिंता नहीं, हम लोगों को हिम्मत न हारनी चाहिए और न किसी समय ईश्वर को भूलना चाहिए। मुझे घड़ी घड़ी बेचारे आनंद सिंह की याद आती है। तुम पर उनकी सच्ची मोहब्बत है, मगर तुम्हारा कुछ हाल न जानने से न मालूम उनके दिल में क्या क्या बातें पैदा होंगी। हाँ, अगर वे जानते कि जिसको उनका दिल प्यार करता है वह फलानी है तो बेशक वे खुश होते। किन्नरी ऊंची सांस लेकर, जो ईश्वर की मर्जी। कमला, देखो वह उस पुराने मकान की दीवार दिखाई देने लगी। किन्नरी, हाँ ठीक है, अब आप पहुँचे। इतने ही में वे दोनों एक ऐसे टूटे फूटे मकान के पास पहुँची जिसकी चौड़ी चौड़ी दीवारें और बड़े बड़े फाटक कहे देते थे कि किसी ज़माने में यह इज्जत रखता होगा, चाहे इस समय यह इमारत कैसी ही ख़राब हालत में क्यों न हो, तो भी इसमें छोटी छोटी कोठरियों के अलावा कई बड़े दालान और कमरे अभी तक मौजूद हैं। ये दोनों उस मकान के अंदर चली गई। बीच में चूने मिट्टी ईंटों का ढेर लगा हुआ था, जिसके बगल में घूमती हुई दोनों एक दालान में पहुंची। इस दालान में एक तरफ एक कोठरी थी जिसमें जाकर कमला ने मोमबत्ती जलाई और चारों तरफ देखने लगी। बगल में एक अलमारी दीवार के साथ जुड़ी हुई थी जिसमें पल्ला खींचने के लिए दो मुट्ठे लगे हुए थे। कमला ने बत्ती किन्नरी के हाथ में देकर दोनों हाथों से दोनों मुट्ठों को तीन चार दफ़े घुमाया।
तुरंत पल्ला खुल गया और भीतर एक छोटी सी कोठरी नज़र आई। दोनों उस कोठरी के अंदर चली गई और उन पल्लों को फिर बंद कर लिया। उन पल्लों में भीतर की तरफ़ भी उसी तरह खोलने और बंद करने के लिए दो मुट्ठे लगे हुए थे। इस कोठरी में तहखाना था जिसमें उतर जाने के लिए छोटी छोटी सीढ़ियाँ बनी हुई थी। वे दोनों नीचे उतर गई और वहाँ एक आदमी को बैठे देखा जिसके सामने मोमबत्ती जल रही थी और वह कुछ लिख रहा था। इस आदमी की उम्र लगभग साठ वर्ष की होगी। सिर और मूछों के बाल आधे से ज़्यादा सफ़ेद हो रहे थे तो भी उसके बदन में किसी तरह की कमज़ोरी नहीं मालूम होती थी। उसके हाथ पैर गठीले और मज़बूत थे तथा चौड़ी छाती उसकी बहादुरी को ज़ाहिर कर रही थी। चाहे उसका रंग सांवला क्यों न हो, मगर चेहरा खूबसूरत और रोबीला था। बड़ी बड़ी आँखों में जवानी की चमक मौजूद थी। चुस्त मिर्जई उसके बदन पर बहुत भली मालूम होती थी। सिर नंगा था, मगर पास ही ज़मीन पर एक सफ़ेद मुंडासा रखा हुआ था, जिसके देखने से मालूम होता था कि गर्मी मालूम होने पर उसने उतार कर रख लिया है। उसके बाएँ हाथ में पंखा था, जिसके ज़रिए वह गर्मी दूर कर रहा था, मगर अभी तक पसीने की नमी बदन में मालूम होती थी। एक तरफ़ ठीकरे में थोड़ी सी आग थी, जिसमें कोई खुशबूदार चीज़ जल रही थी, जिससे वह तहखाना अच्छी तरह सुगंधित हो रहा था। कमला और किन्नरी के पैर की आहट पा वह पहले ही से सीढ़ियों की तरफ़ ध्यान लगाए था और इन दोनों को देखते ही उसने कहा, तुम दोनों आ गई? कमला, जी हाँ। आदमी किन्नरी की तरफ़ इशारा करके, इन्हीं का नाम कामनी है? कमला, जी हाँ। आदमी, कामनी, आओ बेटी, तुम मेरे पास बैठो। मैं जिस तरह कमला को समझता हूँ, उसी तरह तुम्हें भी मानता हूँ। कामनी, बेशक कमला की तरह मैं भी आपको अपना सगा चाचा मानती हूँ। आदमी, तुम किसी तरह की चिंता मत करो, जहाँ तक होगा मैं तुम्हारी मदद करूँगा। कमला की तरफ़ देखकर, तुझे कुछ रोहतासगढ़ की खबर भी मालूम है? कमला, कल मैं वहाँ गई थी, मगर अच्छी तरह मालूम न कर सकी। आपसे यहाँ मिलने का वादा किया था, इसलिए जल्दी लौट आई। आदमी, अभी पहर भर हुआ है, मैं खुद रोहतासगढ़ से चला आता हूँ। कमला, तो बेशक आपको बहुत कुछ हाल वहाँ का मिला होगा। आदमी, मुझसे ज़्यादा वहाँ का हाल कोई नहीं मालूम कर सकता। पच्चीस वर्ष तक ईमानदारी और नेक नामी के साथ वहाँ के राजा की नौकरी कर चुका हूँ। चाहे आज दिग्विजय सिंह हमारे दुश्मन हो गए हैं, फिर भी मैं कोई काम ऐसा नहीं करूँगा जिससे उस राज्य का नुकसान हो। हाँ, तुम्हारे सबब से किशोरी की मदद ज़रूर करूँगा। कमला, दिग्विजय सिंह नाहक ही आपसे रंज हो गए। आदमी, नहीं नहीं, उन्होंने अनर्थ नहीं किया। जब वे किशोरी को ज़बरदस्ती अपने यहाँ रखा चाहते हैं और जानते हैं कि शेर सिंह अय्यार की भतीजी कमला किशोरी के यहाँ नौकर है और अय्यारी के फन में तेज़ है, वह किशोरी को छुड़ाने के लिए दाव घात करेगी, तो उन्हें मुझसे परहेज करना बहुत मुनासिब था, चाहे मैं कैसा ही खैर ख्वाह और नेक क्यों न समझा जाऊँ।
उन्होंने मुझे कैद करने का इरादा भेजा नहीं किया। हाय, एक वह ज़माना था कि रणधीर सिंह, यानी किशोरी का नाना, और दिग्विजय सिंह में दोस्ती थी। मैं दिग्विजय के यहाँ नौकर था और मेरा छोटा भाई अर्थात तुम्हारा बाप, ईश्वर उसे बैकुंठ दे, रणधीर सिंह के यहाँ रहता था। आज देखो कितना उलट फेर हो गया है। मैं बेकसूर कैद होने के डर से भाग तो आया, मगर लोग ज़रूर कहेंगे कि शेर सिंह ने धोखा दिया। कमला, जब आप दिल से रोहतासगढ़ की बुराई नहीं करते तो लोगों के कहने से क्या होता है? वे लोग आपकी बुराई क्यों कर दिखा सकते हैं? शेर, हाँ ठीक है, खैर इन बातों को जाने दो। हाँ, कुंदन बेचारी को लाली ने खूब ही छकाया। अगर मैं लाली को एक भेद न जानता होता और कुंदन को न कह देता तो लाली कुंदन को ज़रूर बर्बाद कर देती। कुंदन ने भी भूल की। अगर वह अपना सच्चा हाल लाली को कह देती तो बेशक दोनों में दोस्ती हो जाती। कमला, कुछ कुंवर इंद्रजीत सिंह का भी हाल मालूम हुआ? शेर, हाँ मालूम है, उन्हें उसी चुड़ैल ने फंसा रखा है जो अजायब घर में रहती है। कमला, कौन सा अजायब घर? शेर, वही जो तालाब के बीच में बना है और जिसे जड़ बुनियाद से खोदकर फेंक देने का मैंने इरादा किया है। यहाँ से थोड़ी ही दूर तो है। कमला, जी हाँ मालूम हुआ। उसके बारे में बड़ी बड़ी विचित्र बातें सुनने में आती है। शेर, बेशक वहाँ की सभी बातें ताज्जुब से भरी है। अफसोस, न मालूम कितने खूबसूरत और नौजवान बेचारे वहाँ बेदर्दी के साथ मारे गए होंगे। इतने ही में छत के ऊपर किसी के पैर की आहट मालूम हुई। तीनों का ध्यान सीढ़ियों पर गया। कमला, कोई आता है। शेर, हमें तो यहाँ किसी के आने की उम्मीद न थी, जरा होशियार हो जाओ। कमला, मैं होशियार हूँ, देखिए वह आया। एक लंबे कद का आदमी सीढ़ी से नीचे उतरा और शेर सिंह के सामने आकर खड़ा हो गया। उसकी उम्र चाहे जो भी हो, मगर बदन की कमजोरी, दुबलेपन और चेहरे की उदासी ने उसे पचास वर्षों से भी ज़्यादा उम्र का बना रखा था। उसके खूबसूरत चेहरे पर उदासी और रंज के निशान पाए जाते थे। बड़ी बड़ी आंखों में आंसुओं की तरी साफ मालूम होती थी। उसकी हसरत भरी निगाहें उसके दिल की हालत दिखा रही थी और कह रही थी कि रंज, गम, फिक्र, तरद्दुद और नाउम्मीदी ने उसके बदन में खून और मांस का नाम नहीं छोड़ा, बल्कि केवल हड्डी ही बच गई है। उसके कपड़े भी बहुत पुराने और फटे हुए थे। इस आदमी की सूरत से भलमनसी और सूदापन झलकता था, मगर शेर सिंह उसकी सूरत देखते ही कांप गया। खौफ और ताज्जुब ने उसका गला दबा दिया। वह एकदम ऐसा घबरा गया जैसे कोई खूनी जल्लाद की सूरत देखकर घबरा जाता है। शेर सिंह ने उसकी तरफ देखकर कहा, आहा, आप हैं, आइए। मगर ये शब्द घबराहट के मारे बिल्कुल ही उखड़े पुखड़े शेर सिंह के मुँह से निकले। उस आदमी ने कमला की तरफ़ इशारा करते हुए कहा, क्या यही लड़की? शेर, हाँ, आप। कमला और कामनी की तरफ़ देखकर, तुम दोनों जरा ऊपर चली जाओ। ये बड़े नेक आदमी हैं, मुझसे मिलने आए हैं और मैं इनसे कुछ बात किया चाहता हूँ। कमला और कामनी दोनों तहखाने से निकलकर ऊपर चली आई। उस आदमी के आने और अपने चाचा को विचित्र अवस्था में देखने से कमला घबरा गई। उसके जी में तरह तरह की बातें पैदा होने लगी। ऐसे कमज़ोर, लाचार और गरीब आदमी को देखकर उसका अय्यारी के फन में बड़ा ही तेज और शेर दिल चाचा इस तरह क्यों घबरा गया और इतना क्यों डरा, वह इसी सोच में परेशान थी। बेचारी कामनी भी हैरान और डरी हुई थी। यहाँ तक कि घंटे भर बीत जाने पर भी उन दोनों में कोई बातचीत नहीं हुई। घंटे भर बाद वह आदमी तहखाने से निकलकर ऊपर चला आया और कामनी की तरफ़ देखकर बोला, अब तुम लोग नीचे जाओ, मैं जाता हूँ। इतना कहता हुआ उसी तरह किवाड़ खोलकर चला गया जिस तरह कामनी को साथ लिए हुए कमला इस मकान में आई थी। कमला और कामनी तहखाने के नीचे जा शेर सिंह के सामने बैठ गई। शेर सिंह के चेहरे से अभी तक घबराहट और परेशानी गई नहीं थी। बड़ी मुश्किल से थोड़ी देर में उसने होश हवास दुरुस्त किए और कमला की तरफ़ देखकर कहा, शेर, अच्छा, अब हम लोगों को क्या करना चाहिए? कमला, जो हुक्म हो सो किया जाए। यह आदमी कौन था जिसे देख आप? शेर, था एक आदमी, उसका हाल जानने का उद्योग न करो और न उसका ख्याल ही करो, बल्कि उसे बिल्कुल भूल जाओ। उस आदमी के बारे में कमला बहुत कुछ जानना चाहती थी, मगर अपने चाचा के मुँह से साफ जवाब पाकर दम न मार सकी और दिल की दिल में रखने पर लाचार हुई। शेर, कमला, तू रोहतासगढ़ जा और दो तीन दिन में लौटकर वहाँ का जो कुछ हाल हो मुझसे कह। किशोरी से मिलकर उसे ढांढस देना और कहना कि घबराए नहीं, उसी रास्ते से किले के अंदर बल्कि उस बाग में जिसमें किशोरी रहती है चली आई, चली आना। जिस राह का हाल मैंने तुमसे कहा था उस राह से आना जाना कभी किसी को मालूम नहीं होगा। कमला, बहुत अच्छा, मगर कामनी के लिए क्या हुक्म होता है? शेर, मैं इसे ले जाता हूँ, अपने एक दोस्त के सुपुर्द कर दूँगा, वहाँ यह बड़े आराम से रहेगी। जब सब तरफ से फसाद मिट जाएगा मैं इसे ले आऊँगा, तब यह भी अपनी मुराद को पहुँच जाएगी। कमला, जो मर्जी। तीनों आदमी तहखाने के बाहर निकले और जैसा ऊपर लिखा जा चुका है उसी तरह कोठरियों और दालाओं में से होते हुए इस मकान के बाहर निकल आए। शेर, कमला, ले अब तू जा और कामनी की तरफ से बेफिक्र रह, मुझसे मिलने के लिए यह ठिकाना मुनासिब है। कमला, अच्छा मैं जाती हूँ, मगर यह तो कह दीजिए कि उस आदमी ने मुझे कहाँ तक होशियार रहना चाहिए जो आपसे मिलने आया था। शेर कड़ी आवाज़ में, एक दफ़े तो कह दिया कि उसका ध्यान भुला दे, उससे होशियार रहने की ज़रूरत नहीं और न वह मुझे कभी दिखाई देगा। तो साथियों, यहाँ हम देख रहे हैं कि तेरहवां बयान पूरा हो गया है और अब हम शुरू करेंगे चौदहवां बयान। चौदहवां बयान। रोहतासगढ़ किले के चारों तरफ घना जंगल है जिसमें शाखू, शीशम, तेंद, आसन और सलई इत्यादि के बड़े बड़े पेड़ों की घनी छाया से एक तरह का अंधकार सा हो रहा है। रात की तो बात ही दूसरी है, वहाँ दिन को भी रास्ते या पगडंडी का पता लगाना मुश्किल था, क्योंकि सूर्य की सुनहरी किरणों को पत्तों में से छनकर ज़मीन तक पहुँचने की बहुत कम मौका मिलता था। कहीं कहीं छोटे पेड़ों की बदौलत जंगल इतना घना हो रहा था कि उसमें भूले आदमियों को मुश्किल से छुटकारा मिलता था। ऐसे मौके पर उसमें हजारों आदमी इस तरह छिप सकते थे कि हजार सिर पटकने और खोजने पर भी उसका पता लगाना असंभव था। दिन को तो इस जंगल में अंधकार रहता ही था, मगर हम रात का हाल लिखते हैं जिस समय उसकी अंधेरी और वहाँ के सन्नाटे का आलम भूले भटके मुसाफिरों को मौत का समाचार देता था और वहाँ की ज़मीन के लिए अमावस्या और पूर्णिमा की रात एक समान थी। किले के दाहिनी तरफ किले के दाहिनी तरफ वाले जंगल में आधी रात के समय हम तीन आदमियों को जो शाह चौगे और नकाबों से अपने को छिपाए हुए थे घूमते देख रहे हैं। न मालूम ये किसकी खोज और किस ज़मीन की तलाश में हैरान हो रहे हैं। इसमें से एक कुंवर आनंद सिंह, दूसरे भैरव सिंह और तीसरे तारा सिंह है। ये तीनों आदमी देर तक घूमने के बाद छोटी सी चार दीवारी के पास पहुँचे, जिसके चारों तरफ की दीवार पाँच हाथ से ज़्यादा ऊंची न थी और वहाँ के पेड़ भी कम घने और गुंजान थे। कहीं कहीं चंद्रमा की रोशनी भी ज़मीन पर पड़ती थी। आनंद, शायद यही चार दीवारी है। भैरव, बेशक यही है, देखिए फाटक पर हड्डियों का ढेर लगा हुआ है। तारा, खैर भीतर चलिए, देखा जाएगा। भैरव, जरा ठहरिए, पत्तों की खड़खड़ाहट से मालूम होता है कि कोई आदमी इसी तरफ आ रहा है। आनंद कान लगाकर, हाँ ठीक तो है, हम लोगों को जरा छिप कर देखना चाहिए कि वह कौन है और इधर क्यों आता है। उस आने वाले की तरफ ध्यान लगाए हुए तीनों आदमी पेड़ों की आड़ में छिपे रहे और थोड़ी ही देर में सफ़ेद कपड़े पहने एक औरत को आते हुए उन लोगों ने देखा। वह औरत पहले तो फाटक पर रुकी, तब कान लगाकर चारों तरफ की आहट लेने के बाद फाटक के अंदर घुस गई। भैरव सिंह ने आनंद सिंह से कहा, आप दोनों इसी जगह ठहरिए, मैं उस औरत के पीछे जाकर देखता हूँ कि वह कहाँ जाती है। इस बात को दोनों ने मंजूर किया और भैरव सिंह छिपते हुए उस औरत के पीछे रवाना हुए।
ऐसे घने जंगल में भी उस चार दीवारी के अंदर पेड़, झाड़ी या जंगल का न होना ताज्जुब की बात थी। भैरव सिंह ने वहाँ की ज़मीन बहुत साफ़ सुथरी पाई। हाँ, छोटे जंगली बेर के दस बीस पेड़ वहाँ ज़रूर थे जो किसी तरह का नुकसान न पहुँचा सकते थे और न उनकी आड़ में कोई आदमी छिप ही सकता था, मगर मरे हुए जानवरों और हड्डियों की बहुतायत से वह जगह बड़ी ही भयानक हो रही थी। उस चार दीवारी के अंदर बहुत सी कब्रें बनी हुई थी, जिनमें कई कच्ची तथा कई ईंट चूने और पत्थर की भी थी और बीच में एक सबसे बड़ी कब्र संगमरमर की बनी हुई थी। भैरव सिंह ने फाटक के अंदर पैर रखते ही उस औरत को जिसके पीछे गए थे, बीच वाली संगमरमर की बड़ी कब्र पर खड़े और चारों तरफ़ देखते पाया, मगर थोड़ी ही देर में वह देखते देखते कहीं गायब हो गई। भैरव सिंह ने उस कब्र के पास जाकर उसे ढूंढा, मगर पता नहीं लगा। दूसरी कब्रों के चारों तरफ़ और इधर उधर भी खोजा, मगर कोई निशान न मिला। लाचार वे आनंद सिंह और तारा सिंह के पास लौट आए और बोले, भैरव, वह औरत वहाँ ही चली गई जहाँ हम लोग जाना चाहते हैं। आनंद, हाँ। भैरव सिंह, जी हाँ। आनंद, फिर अब क्या राय है? भैरव, उसे जाने दीजिए, चलिए हम लोग भी चलें। अगर वह रास्ते में मिल ही जाएगी तो क्या हर्ज है? एक औरत हम लोगों का कुछ नुकसान नहीं कर सकती। ये तीनों आदमी उस चार दीवारी के अंदर गए और बीच वाली संगमरमर की बड़ी कब्र पर पहुंचकर खड़े हो गए। भैरव सिंह ने उस कब्र को की ज़मीन को अच्छी तरह टटोलना शुरू किया। थोड़ी देर में एक खटके की आवाज़ आई और एक छोटा सा पत्थर का टुकड़ा जो शायद कमानी के जोर पर लगा हुआ था, दरवाजे की तरफ खुलकर अलग हो गया, यानी दरवाजे की तरफ खुल करके अलग हो गया। ये तीनों आदमी उसके अंदर घुसे और उस पत्थर के टुकड़े को उसी तरह बंद कर आगे बढ़े। अब ये तीनों आदमी एक सुरंग में थे जो बहुत ही तंग और लंबी थी। भैरव सिंह ने अपने बटुए में से एक मोमबत्ती निकालकर जलाई और चारों तरफ अच्छी तरह निगाह करने के बाद आगे बढ़े। थोड़ी देर में यह सुरंग खत्म हो गई और ये तीनों एक भारी दालान में पहुँचे। इस दालान की छत बहुत ऊँची थी और इसमें कड़ियों के सहारे कई जंजीरें लटक रही थी। इस दालान के दूसरी तरफ एक और दरवाज़ा था जिसमें से होकर ये तीनों एक कोठरी में पहुँचे। इस कोठरी के नीचे एक तहखाना था जिसमें उतरने के लिए संगमरमर की सीढ़ियाँ बनी हुई थी। ये तीनों नीचे उतर गए। अब एक बड़े भारी घंटे के बजने की आवाज़ इन तीनों के कान में पड़ी, जिसे सुन ये कुछ देर के लिए रुक गए। मालूम हुआ कि इस तहखाने वाली कोठरी के बगल में कोई और मकान है जिसमें घंटा बज रहा है। इन तीनों को वहाँ और भी कई आदमियों के मौजूद होने का गुमान हुआ। इस तहखाने में भी दूसरी तरफ निकल जाने के लिए एक दरवाज़ा था, जिसके पास पहुंचकर भैरव सिंह ने मोमबत्ती बुझा दी और धीरे से दरवाज़ा खोल उस तरफ झांका। एक बड़ी संगीन बारहदरी नज़र पड़ी, जिसके खंभे संगमरमर के थे। इस बारहदरी में दो मशाल जल रहे थे, जिनकी रोशनी से वहाँ की हर एक चीज़ साफ मालूम होती थी और इसी से वहाँ दस पंद्रह आदमी भी दिखाई पड़े, जिनमें रस्सियों से मुस्कें बंधी हुई तीन औरतें भी थी। भैरव सिंह ने पहचाना कि इन तीनों औरतों में एक किशोरी है, जिसके दोनों हाथ पीठ की तरफ कसकर बंधे हुए हैं और वह नीचे सिर किए रो रही है। उसके पास वाली दोनों औरतों की भी वही दशा थी, मगर उन्हें भैरव सिंह, आनंद सिंह या तारा सिंह नहीं पहचानते थे। उन तीनों के पीछे नंगी तलवार लिए तीन आदमी भी खड़े थे, जिनकी सूरत और पोशाक से मालूम होता था कि वे जल्लाद है। उस बारहदरी के बीचों बीच चांदी के सिंहासन पर स्याह पत्थर की एक मूरत इतनी बड़ी बैठी हुई थी कि आदमी पास में खड़ा होकर भी उस बैठी हुई मूरत के सिर पर हाथ नहीं रख सकता था। उस मूरत की सूरत शक्ल के बारे में इतना ही लिखना काफ़ी है कि उसे आप कोई राक्षस समझें, जिसकी तरफ आंख उठाकर देखने से डर मालूम होता था। भैरव सिंह, तारा सिंह और आनंद सिंह उसी जगह खड़े होकर देखने लगे कि उस दालान में क्या हो रहा है। अब घंटे की आवाज़ बड़े ज़ोर से आ रही थी, मगर यह नहीं मालूम होता था कि वह कहाँ बज रहा है। उन तीनों औरतों को, जिसमें किशोरी भी थी, छह आदमियों ने अच्छी तरह मजबूती से पकड़ा और बारी बारी से उस स्याह मूरत के पास ले गए, जहाँ उसके पैरों पर ज़बरदस्ती सिर रखकर पीछे हटे और फिर उसी के सामने खड़ा कर दिया। उसके बाद दो आदमी एक औरत को लेकर आगे बढ़े, जिसे हमारे तीनों आदमियों में से कोई भी नहीं पहचानता था। उस औरत के पीछे जो जल्लाद नंगी तलवार लिए खड़ा था, वह भी आगे बढ़ा। दोनों आदमियों ने उस औरत को स्याह मूरत के ऊपर इस जोर से ढकेल दिया कि बेचारी बेतहाशा गिर पड़ी। साथ ही जल्लाद ने एक हाथ तलवार का ऐसा मारा कि सिर कटकर दूर जा पड़ा और धड़ तड़फने लगा। इस हाल को देख वे दोनों औरतें, जिनमें बेचारी किशोरी भी थी, बड़े जोर से चिल्लाई और बदहवास होकर ज़मीन पर गिर पड़ी। इस कैफियत को देखकर हमारे दोनों अय्यारों और कुंवर आनंद सिंह की अजब हालत हो गई। गुस्से के मारे थर थर कांपने लगे। थोड़ी देर बाद उन लोगों ने किशोरी को उठाया और उस मूर्त के पास ले चले। उसके साथ ही दूसरा जल्लाद भी आगे बढ़ा। अब ये तीनों किसी तरह बर्दाश्त नहीं कर सके। कुंवर आनंद सिंह ने दोनों अय्यारों को ललकारा, मारो इन जालिमों को, ये थोड़े से आदमी हैं, क्या चीज़।
तीनों आदमी खंजर निकाल आगे बढ़ना ही चाहते थे कि पीछे से कई आदमियों ने आकर इन लोगों को भी पकड़ लिया और यही है यही है, पहले इन्हीं की बलि देनी चाहिए, ये कहकर चिल्लाने लगे। तो साथियों, यहाँ chandrakanta santati खंड एक का तीसरा भाग समाप्त होता है और अगले वीडियो में इस बेशकीमती कहानी chandrakanta santati खंड एक का चौथा भाग हम शुरू करेंगे। तब तक के लिए आप बने रहें मेरे साथ और देखें मेरे वीडियोज़ को। Thank you very much for watching.